ये देखिए, हम लोग बात करेंगे यहाँ पर। सुप्रभात, और हम लोग बात करने जा रहे हैं यहाँ पर GDC government degree college UPPSC UPPSC GDC Uttar Pradesh public service commission government degree college की वैकेंसी की ऑफिशियल जानकारी मिल रही है, कब तक आ सकती है और कितनी पोस्टें हो सकती, इन सब पर हम लोग बात करें। देखिए, सरकारी लेटर है जो कल जारी हुआ, प्रेषक शिक्षा निदेशक शिक्षा डिग्री सेवा अनुभाग उत्तर प्रदेश प्रयागराज। प्रेषक देखिए कौन है, और सेवा में समस्त प्राचार्य एवं प्राचार्य राजकीय स्नातक स्नातकोत्तर महाविद्यालय उत्तर प्रदेश। डिग्री सेवा इतना इतना 21/10/2022 को राजकीय महाविद्यालयों में शैक्षिक संवर्ग के रिक्त एवं कार्यरत स्वीकृत पदों की सूचना अपडेट किए जाने के संबंध में इसमें मांगा गया है कि कितने पद रिक्त हैं, कितने कार्यरत और कितने स्वीकृत, यानी जो रिक्त पद हैं उनकी सूचना भेजी जाए ताकि जो वैकेंसी आनी है वो क्लियर किया सके कितनी पोस्टें हैं, है ना। उपयुक्त विषय के अवगत कराना है कि पूर्व की भांति महाविद्यालय शैक्षिक संवर्ग के अंदर रिक्त कार्य स्वीकृत पदों की सूचना ये है G D C dot U P S C G D C dot U N पे पोर्टल पर अपडेट की जानी है। अतः प्रदेश के राजकीय महाविद्यालयों के प्राचार्यों को ये अपेक्षा की जाती है कि वो अपने अपने महाविद्यालय की vacancy data, teacher data, principal data को दिनांक 22/10/2022, देखिए कितनी तेज़ी से मांगा गया है, मतलब है कि वो भर्ती को जल्द ही लाना चाहते हैं, तो 22/10/2022 तक अनिवार्य रूप से अपडेट कर दें। कब तक? क्या कहा गया है कि 22/10/2022 तक अनिवार्य रूप से अपडेट कर दें। प्राचार्यों को भी निर्देश किया था कि उक्त सूचना को ओटीपी, वो तो खैर ठीक है उनका काम है, लेकिन आपको ये जानना है आपकी सूचना के तहत, मतलब कि प्रत्येक कॉलेज से मांगी गई है, समयबद्ध मांगी गई है। इसका मतलब है कि आप ये मान के चले, देखिए डाटा है पूरा टीचर्स डाटा रहता है। जैसे किसी का अगर सर्च करना, जैसे मैं पोस्टेड हूँ तो अगर मैं अपना चाहूँ तो मैं देख सकता हूँ कि हाँ मेरे पास मेरी सीट अभी यहाँ पर खाली नहीं, जैसे मैंने देखा ये अपना डाला A N U P A M Anupam Awasthi, ये दिखा दिया। देखो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, वो आप देख सकते हैं, ये देखिए, यानी यहाँ पर वर्किंग है। ये देखिए मेरी सीट, जैसे government Farrukhabad government degree college history working Anupam Awasthi, मूलतः मैं जहाँ का हूँ, और ये यहाँ पर नो नो कोई हिस्ट्री की सीट वैकेंट नहीं है, ये पूरा इन्होंने दिखा दिया है कब तक की जानकारी है यहाँ पर। यानी कि इसी तरह से आप वो सब की जानकारी मांग लेंगे, है ना। तो फिर आप क्या देख पाएंगे कि तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि ये आपको दिखा देगा कि कहाँ पर कितनी सीटें वैकेंट हैं, क्या है। ये पूरा अगर चूँकि लंबा है, 57 पेज का है, इसको पढ़ेंगे हम लोग। शॉर्ट में इसकी बातें कर लेते हैं कि लगभग 380 प्लस सीटें हैं। मैंने इसका अध्ययन किया है कहाँ पर कितनी वैकेंट हैं, लगभग 380 प्लस सीटें आपकी आने वाली हैं। निश्चित रूप से आप एक बहुत बेहतरीन जॉब के लिए तैयार रहिए। यहाँ पर आप ये जानते हैं कि जो प्री का एग्ज़ाम है, स्क्रीनिंग एग्ज़ाम होता है, लेकिन उसमें भी क्वालिफाई करना बहुत टफ होता है, क्योंकि सीटें बहुत कम होती हैं और कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आप ये मान के चलें कि इसका विज्ञापन अक्टूबर में मांगा है, नवंबर में बहुत संभव है कि नवंबर या दिसंबर के फर्स्ट वीक में आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट आ जाना चाहिए नवंबर और दिसंबर में। नवंबर में बहुत संभावना, नहीं तो दिसंबर में आ ही जाएगा। आप लेकिन तैयार रखिए अपने आप को। अब यहाँ पर दिक्कत ये होती है कि तैयार तो हम रखते हैं, किस बेस पे कैसे रखते हैं ये भी आप जानते हैं। स्क्रीन एग्जाम होता है, जैसे सब्जेक्ट आपका है तो 90 मार्क्स, 90 क्वेश्चन उसके, 30 क्वेश्चन जीएस के होते हैं। सब्जेक्ट आप तैयार कर भी लेते हैं, लेकिन जीएस आपके लिए बहुत चुनौती बन जाती है। तो जो जीएस के 30 क्वेश्चंस हैं वहाँ पर आप अगर बहुत अच्छा कर पाते हैं तो औरों से वेटेज लेते हैं। जस्ट लाइक मैंने जब सही किए थे इस एग्ज़ाम में, तो एक अटल बिहारी वाजपेयी जी वाला क्वेश्चन आया था, वो स्मारक सिक्का, वो मैं उसको छोड़ करके मैंने नहीं किया था उसको, और 29 क्वेश्चन सही किए थे। आपको ये अतिशयोक्त लगेगा, आपको आप अनर्गल बातें भी लिखेंगे, वो आपका अधिकार है। Article 14 right to equality, article 19 right to speak and speech, but उसी के आधार पर मेरा चयन ज़्यादा हुआ, क्योंकि सब्जेक्ट हिस्ट्री में जो जाता है कम बेस बहुत अप्स एंड डाउन नहीं होता है। तो आप जीएस को अपने स्ट्रॉन्ग करिए, और जीएस को स्ट्रॉन्ग करते ही आप, और ये जान लीजिए कि जो gdc का प्रोफेसर है यूपीपीएससी के माध्यम से, वो यूपीएचईसी जो आप देंगे उससे बेहतर होता है, क्योंकि जितने भी अधिकारी आप बनेंगे हायर के, वो सब बनते यही है, gdc वाले ही बनते हैं। तो इसको भी आप समझ पे रखें। और रही बात जीएस के लिए, तो जीएस के लिए मैं एक बैच भी मैंने शुरू किया है। अगर आप जुड़ना चाहते हैं उस बैच में तो जुड़ सकते हैं। उसके लिए आपको इस नंबर पर, ये देखिए लिखा हुआ है, व्हाट्सअप कर सकते हैं seven two three seven eight five three one nine seven पर, और व्हाट्सअप करके जानकारी ले सकते हैं। और चाहें तो उस जीएस के बैच में जुड़ सकते हैं, क्योंकि 30 नंबर की जो भूमिका होती है वो बहुत बड़ी भूमिका होती है। सब्जेक्ट आपने बहुत कम वैसे पढ़ा होता है, उन्नीस बीस का अंतर, बस जीएस में अगर किसी के अट्ठारह रह गए और किसी के सत्ताईस हो गए या किसी के पच्चीस से ऊपर हो गए तो बहुत बड़ा मार्जिन हो जाता है, वो इंटरव्यू आसानी से पहुंच जाता है।
तो बाकी बातें हम लोग करेंगे अगले वीडियो में। आज की मूल बात इतनी ही बतानी थी आपको कि मैं जो जानकारी लाता हूँ ऑथेंटिक जानकारी होती है, प्रॉपर जानकारी होती है कि लगभग तीन सौ बयासी प्लस सीटें आ रही हैं और जल्द ही नवंबर दिसंबर में आ जाएंगी। समय आपके सामने है, आप जुट जाइए। आयोग ने मांगना शुरू कर दिया है कि कहाँ पर कितनी सीटें वैकेंट है, उस हिसाब से वो पोस्टर निकालेगा। तो निश्चित रूप से आप जुट जाइए अपनी मेहनत में, जल्द ही आपको government degree college Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग का विज्ञापन देखने को मिलेगा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।